Hello friends, welcome to my new video banaras ki Muskan. तो तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चूड़ा मटर की रेसिपी शेयर करूँगी। चूड़ा मटर बनाने के लिए मैंने दो कटोरी चूड़ा ले लिया है। चूड़ा को हम मीडियम साइज़ का लेंगे, ना मोटा ना पतला। एक कटोरी के लगभग हम इसमें हरा मटर ले लेंगे। तड़के के लिए हम दो हरी मिर्च बारीक काट लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट लेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया ले लेंगे। हरी मिर्च को आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। और हरा, इसमें हम हरा लहसुन डालेंगे। पहले हम हरे लहसुन हरे लहसुन के जड़ को ऊपर से और नीचे से अलग अलग काट लेंगे। इस तरीके से हम ऊपर के जड़ को काट लेंगे। पहले आप ऊपर की जड़ को काट लीजिए। इन दोनों को हम बारीक बारीक टुकड़ों में अलग अलग काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, हरा लहसुन से चूड़ा मटर में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप हरे लहसुन, आप हरा लहसुन इसमें ज़रूर डालिएगा। इसका पत्ते पर नीचे का जो पतला हिस्सा हिस्सा रहता है, हम इसे बारीक बारीक अलग काट लेंगे और ऊपर से जो मोटा वाला जड़ का हिस्सा रहता है और हम इस, हम इसे बारीक बारीक टुकड़ों में अलग काट लेंगे। इस तरीके से हम इसे, इस लहसुन को काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में मार्केट में मटर बहुत अच्छे अच्छे आते हैं, मीठे मीठे बिल्कुल। इससे चूड़ा मटर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चूड़ा मटर ज़रूर बनाइएगा, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरीके से लहसुन को हम काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब चूड़ा को हम दो से तीन पानी खूब अच्छे से धुल लेंगे। आप चूड़ा को दो से तीन पानी खूब अच्छे धुलिएगा, क्योंकि इसमें बहुत मिट्टी, बहुत कचरा रहता है। इस तरीके से आप चूड़ा को खूब अच्छे से दो से तीन पानी धुल लीजिए। तो फ्रेंड्स, आप घबराइएगा मत, हमारा चूड़ा गलेगा नहीं और ये बहुत ही सॉफ्ट होगा। इस तरीके से आप चूड़ा को दो से तीन पानी धो लीजिए धो लीजिए। चूड़ा चूड़ा इस तरीके धुलने से हमारा चूड़ा खूब खिला खिला होगा और ये खाने में बहुत ही बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप ज़्यादा पानी डाल के आप चूड़ा को धुलिएगा, क्योंकि चूड़ा बहुत ही मिट्टी, बहुत ही कचरा रहता है। आप घबराएं बिल्कुल नहीं, हमारा चूड़ा गलेगा नहीं और बहुत अच्छा खिला खिला चूड़ा मटर बन के तैयार होगा। दो से तीन पानी हम चूड़ा को खूब अच्छे से धुल लेंगे। इस तरीके से अब रगड़ते हुए चूड़ा को धुल लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, कितना गंदा, कितना मिट्टी निकला है चूड़ा में।
देखिए कितना गंदा, कितना मिट्टी निकला है। तो चलिए अब हम इसे तो अब हम इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे। पहले हम इसमें कटा हुआ लहसुन का पत्ती डाल देंगे। तो चलिए अब हम इसमें हरा धनिया, हरा लहसुन, इन सारी चीज़ों को ऐड करते हैं। पहले हम इसमें कटा हुआ लहसुन का पत्ती डाल देंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। इसमें हम एक से दो चम्मच चीनी डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वो चीनी नहीं पसंद है तो आप चीनी को स्किप भी कर सकते हैं। और स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप इसमें थोड़ा ही डालिए क्योंकि थोड़ा नमक हमारे मटर में भी पड़ेगा। अब हम इसमें एक चम्मच काली मिर्च डालेंगे। इन सारी चीज़ों को डाल के हम मिक्स करेंगे। इन सारी चीज़ों को डाल के हमें खूब अच्छे से मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, आप ये चूड़ा मटर इस तरीके से बनाइएगा, आप इसे सुबह से शाम तक भी रखेंगे तो ये ड्राई नहीं होगा, बिल्कुल खिले खिले चूड़ा मटर ये रहेंगे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए अब हम इसे ढक के रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम गैस पर एक तरफ कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें टू से तीन टेबल स्पून हम इसमें रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। आप चाहे तो सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब हमारा तेल खूब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे, दो तेज़पत्ता हम डाल देंगे, फिर कटा हुआ हरा मिर्चा डालेंगे, हरा फिर कटा हुआ अदरक डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को डाल के हमें एक से दो मिनट तक थोड़ा सौटे करना है। अब हम इसमें एक कटा हुआ लहसुन लहसुन डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को डाल के हमें एक से दो मिनट तक सौटे करना है। अब हम इसमें हरा मटर डाल देंगे। हरा मटर डालने के बाद हम इसमें एक टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे।
एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। और इसमें हम एक करीब इसमें आधा गिलास के लगभग हम पानी डाल देंगे। पानी डाल के हमें ये इसे ढक देना है। ढक कर हमें तब तक पकाना है जब तक मटर हमारा खूब अच्छे से हो ना जाए। अब बीच बीच में खोल कर हम इसे एक से दो बार चला चला देंगे। इस तरीके से हम एक से दो बार हम इसे ए, दो एक से दो बार हम इसे खोल के चला देंगे। तो फ्रेंड्स ये चूड़ा मटर आप ज़रूर बनाइएगा, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और आप सभी को ज़रूर पसंद आएगा। आप इसे सुबह शाम के नाश्ते में बना सकते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। जब हमारा मटर अच्छे से पक जाएगा तो हम इसमें धुला हुआ चूड़ा डाल देंगे। चूड़ा को डाल के हम खूब अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इस तरीके से हमें चूड़ा और मटर को मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप ये चूड़ा मटर ज़रूर बनाइएगा, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और आप इसे सुबह से शाम तक भी रखेंगे तो ये ड्राई नहीं होगा, बिल्कुल खिला खिला एकदम सॉफ्ट चूड़ा मटर रहेगा। इस तरीके से हम इसे मिक्स करेंगे। तो जब आप मटर में चूड़ा डालिएगा तो थोड़ा सा पानी उसमें रहने दीजिएगा, इससे हमारे चूड़ा चूड़ा मटर खूब अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। तो चलिए एक तरफ गैस पर हम एक पैन गरम करते हैं। पैन में हम टू टी स्पून देसी घी डाल देंगे। जब देसी घी हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स, काजू और किशमिश डाल देंगे। काजू किशमिश डालने के बाद हमें इसे एक से दो मिनट तक फ्राई करना है। बस हमें एक से दो मिनट तक ही इसे फ्राई करना है, ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है वरना ये जल जाएँगे। इस तरीके से चलाते हुए हम इसे एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप चाहे तो चूड़ा मटर में काजू और किशमिश डाल डाल सकते हैं। अगर आपको ये नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो अब हम इसे चूड़ा मटर में मिक्स कर लेंगे। इससे चूड़ा मटर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इस तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप ये चूड़ा मटर सुबह शाम के नाश्ते में या कोई गेस्ट आने पर आप इसे बना के सर्व कर सकते हैं। ये सबको ज़रूर पसंद आएगा। इस तरीके से हम इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा कितना बढ़िया चूड़ा मटर बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट खिला खिला चूड़ा मटर बन के रेडी हो गया है। अब आप इसे बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये चूड़ा मटर की रेसिपी कैसी लगी।
Thank you so much for watching.